Hello guys, welcome to back Ramsajeevan technical YouTube channel पर एक और नए वीडियो के साथ। जैसा कि गाइस आज हम बात करने वाले हैं आपके ग्राम या आपके ग्राम या फिर नगर पालिका में जो भी सोसाइटी होते हैं, सोसाइटी मतलब तो जानते ही होंगे आप, जहां पे सरकार के द्वारा कुछ अनुदान राशन दिया जाता है, निःशुल्क राशन दिया जाता है, उसके बारे में मैं कुछ टिप्स एंड ट्रिक देने वाला हूं, कुछ बातें इसके बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो गाइस वीडियो को पूरा देखें और पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब बेल आइकन के बटन को जरूर क्लिक करें, जिससे आने वाले समय में नेक्स्ट वीडियो बनाऊं उसका सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए गाइस वीडियो में जाने कुछ ज्ञान। जैसा कि गाइस आज मैं चर्चा करने वाला हूँ राशन जो आपके बीपीएल कार्ड बने होते हैं या फिर जो भी आपके सरकार के द्वारा जो भी राशन आपको दिया जाता है, जो गरीब लोग होते हैं, निम्न वर्ग के रोग लोग होते हैं, जो अति गरीब होते हैं, मतलब इनमें कई कैटेगरी हैं जिनको अलग-अलग तरीके से अलग-अलग नियमों के अनुसार राशन दिया जाता है। तो गाइस बताना चाहूँगा कि आपके द्वारा आपको कितना राशन दिया जाता है और उसमें क्या-क्या चीज़ दिया जाता है और आपको कितना पैसा देना चाहिए, क्योंकि हमारे कुछ भाई लोग हैं जिनको पता ही नहीं है कि उनको कितना राशन दिया जाता है और उनको कितना पैसा देना चाहिए। क्योंकि थोड़ा मेरे को सुनने में आया है कि कुछ लोग ऐसे हैं जो अधिक पैसा देते हैं और राशन तो सरकार के द्वारा जितना आता है, जितना आपको दिया जाता है उतना ही राशन दिया जाता है, और ये लोग क्या करते हैं कि कुछ लोग अधिक पैसा देते हैं। तो इसलिए गाइज अगर आप अधिक पैसा दे, देते हैं तो वीडियो को पूरी तरह से अच्छा और सही तरीके से समझें कि मैं आपको क्या चीज़ समझाना चाहता हूँ। जैसा कि गाइस अगर आप सोसाइटी में जाते हैं, पंचायत का जो ग्रामीण का जो सोसाइटी होता है या फिर नगर पालिका के जो भी सोसाइटी हैं वहाँ पे आप जाते हैं तो वहाँ पे क्या होता है गाइस, आपको एक रुपये की दर से, एक रुपये की दर से राशन दिया जाता है। एक रुपये किलो के हिसाब से चावल और एक रुपये किलो के हिसाब से गेहूं और बीस रुपये के हिसाब से शक्कर और जो मिट्टी का तेल है उसमें थोड़ा रेट कभी बढ़ता रहता है कभी घटता रहता है। अभी फ़िलहाल चालीस रुपये मतलब उनतालीस रुपये के समथिंग, उनतालीस रुपये लीटर के हिसाब से मिट्टी का तेल दिया जा रहा है। और नमक की बात करें गाइस तो नमक एक रुपये एक पैकेट का दिया जा रहा है। तो गाइस बताना चाहूँगा आपको, सबसे पहले आप मेरे डिस्प्ले में देख सकते हैं कि कितने रेट में कौन सा चीज़ दिया जा रहा है। तो आप ये मेरे जो डिस्प्ले में जो दिख रहा है यहाँ पे आप नोट कर लीजिए, इसी के दर से आपको वहाँ पे राशन दिया जा रहा है। आप देख रहे हैं ना, जो ये डिस्प्ले में शो कर रहा है यही दर से आपको वहाँ पे राशन दिया जा रहा है। तो गाइस बताना चाहूँगा, आप जब आप जानते हैं कि सरकार के द्वारा हमको एक रुपये किलो चावल और एक रुपये किलो गेहूं और एक रुपये एक पैकेट नमक दिया जाता है, बीस रुपये किलो शक्कर दिया जाता है और उनतालीस से चालीस रुपये लीटर मिट्टी का तेल दिया जा रहा है। इसी प्रकार वहाँ पे चना भी कभी वितरण होता है तो चना का रेट भी बीस रुपये समथिंग रहता है। तो गाइस, मेरा यह वीडियो बनाने का सबसे मुख्य बात यह है कि आपको जब भी अगर आप सोसाइटी जाते हैं तो आप सबसे पहले तो यह नोट करिए कि आप कितना राशन वहाँ से ले रहे हैं, उस सोसाइटी में आपको कितना राशन दिया जा रहा है और क्या-क्या चीज़ उसमें दिया जा रहा है। ठीक है, तो आप सबसे पहले तो आप अपने को ये ध्यान रखना है कि जाने से पहले जब आप वहाँ पे पहुँच जाते हैं तो आपको पहले पता करना है कि वहाँ पे क्या-क्या चीज़ मिल रहा है। जैसे कि वहाँ पे चावल कितना मिल रहा है, गेहूँ कितना मिल रहा है, शक्कर मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, मिट्टी का तेल मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, नमक मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। अगर ये चीज़ पहले आप पता कर लें और पता करने के बाद गाइस जब आप Ration card को एंट्री करवाते हैं तो एंट्री करवाते हैं तो आपको एक रसीद, एक पर्ची दिया जा रहा है। तो पर्ची को आप कभी नहीं देखते हैं मेरे ख्याल से, तो कृपया वो पर्ची को ज़रूर देखें। वह पर्ची से आपको यह सीख मिलेगा कि आपको कितना राशन दिया जा रहा है और उस पर्ची में शो रहता है कि आपको कितने रुपए कौन सा चीज़ दिया जा रहा है। मान लीजिए आप चावल ले रहे हैं तो उसमें एक रुपये प्रति किलो शो करता है। और गाइस बताना चाहूँगा पर्ची में एक और चीज़ होता है कि पर्ची में पूरा डिटेल इंफॉर्मेशन दे देता है। मान लीजिए चावल, गेहूं, मिट्टी का तेल और जो भी चीज़ सोसाइटी में मिलता है वो पूरा डिटेल शो कर देता है। मतलब उसमें अगर पूरा पैसा जोड़ा जाए तो डेढ़ सौ, दो सौ, ढाई सौ समथिंग उसमें दिया रहता है। तो उसमें गाइस पूरा डिटेल पर्ची में दे देता है। तो उतना तो सामान हमको सोसाइटी से मिलता नहीं है, ये तो आप जानते हैं। तो कृपया करके आप क्या करें, सबसे पहले सोसाइटी में जाएं और जाने के बाद वहां पहले पता करें कि हमको सोसाइटी से क्या-क्या चीज़ आज के डेट में मिल रहा है। अब जब वो चीज़ आपको पता चल जाए कि यहाँ पे चावल और गेहूं और नमक दिया जा रहा है तो सिर्फ आपको चावल, गेहूं और नमक का ही पैसा देना है, ना कि आप मिट्टी तेल या फिर शक्कर के पैसे देना है। तो कृपया करके आप जब भी जाएं तो पहले पता करें कि आपको क्या-क्या चीज़ दिया जा रहा है और जो पर्ची देते हैं वो पर्ची को आप अपने पास रखें और उसमें पहले जोड़ें कि हमने क्या-क्या चीज़ लिया है। और जो चीज़ आप लिए हैं, अगर आप चावल गेहूं लिए हैं तो एक रुपये के हिसाब से जोड़ लीजिए कि हमको चावल कितना मिला है, कितना मिलने वाला है, तो आप पहले जोड़ लीजिए। और जोड़ने के बाद आपको क्या करना है कि जोड़ने के बाद आपको वहाँ पे पैसा देना है। इससे क्या होगा गाइस कि जब आप चावल, गेहूं, जो भी चीज़ वहाँ से मिलता है वो चीज़ पहले जोड़ लेंगे तो आपको आपका अधिक पैसा कभी नहीं लिया जाएगा, क्योंकि आप, आप ही ना समझ हैं, आप ही समझदार, आप ही समझदार नहीं हैं, तो आप अगर उनको चालीस रुपये देंगे, पचास रुपये देंगे तो वो तो रख लेंगे।
तो ऐसे करके गाइस बहुत से लोग ऐसे जो हैं अधिक पैसा दे देते हैं, उनको पता ही नहीं रहता है कि हमको राशन कितना मिलता है, हम कितना पैसा लगता है। तो आपको आपके सोसाइटी या फिर जहाँ भी आप राशन लेने जाते हैं वहाँ बाहर दीवार पे लिखा रहता है कि आपको कितने दर से कौन सा चीज़ दिया जा रहा है। तो आपको पता ही नहीं होगा, शायद आप कभी कुछ लोग देखे होंगे, कुछ लोग नहीं देखे होंगे। तो कृपया करके पहले वह सूची देखें जो मैं आपको इस डिस्प्ले में बता चुका हूं, तो वह सूची देखें और पैसा जोड़ने के बाद आप वहां पे पैसा अदा करें। ठीक है, तो सबसे पहले आपको यही चीज़ करना है, इसके बाद आप राशन उठाइए। और अगर मान लीजिए गाइस आपसे ज़्यादा पैसा लिया जा रहा है तो मैं आपको अपने वीडियो में बहुत से हेल्पलाइन नंबर बता चुका हूं, तो आप उन हेल्पलाइन से अगर आपको धमकाया जा रहा है या फिर डरवाया जा रहा है या फिर ज़्यादा पैसा लिया जा रहा है तो आप हमारे जो हेल्पलाइन सेंटर हैं वहाँ पे आप शिकायत कर सकते हैं। क्योंकि आप गरीब हैं, आप मजदूरी करते हैं और जब आप मजदूरी करते हैं तो बड़ी मुश्किल से आप डेढ़ सौ, दो सौ रुपये प्रतिदिन कमाते हैं। ठीक है, तो आपसे अगर ज़्यादा पैसा ले लिया जा रहा है तो आप तो बेचारे और गरीब हो जाते होते जा रहे हैं। तो कृपया गरीब ना बने, थोड़ा दिमाग का यूज करें और सही तरीके से दिमाग लगाएं और सही तरीके से अपना सरकार के द्वारा जो भी राशन दिया जा रहा है उसका सही तरीके से लाभ लें। ठीक है, तो आज के बाद अगर मेरा वीडियो देख रहे हैं तो आपको सबसे पहले वहाँ पे जाना है, पता करना है और पता करने के बाद ही उतना पैसा देना है। तो मैं बता चुका हूँ, अगर आपकी आपको धमकाया जा रहा है या फिर आपको आपसे ज़्यादा पैसा लिया जा रहा है तो आप हमारे जितने भी हेल्पलाइन सेंटर हैं वहाँ पे शिकायत कर सकते हैं। और आपको हेल्पलाइन सेंटर नहीं पता है तो मेरा पिछला वीडियो जो मैं बना चुका हूँ उसको आप देख लीजिएगा, वहाँ पे आपको मैं बहुत सारे हेल्पलाइन सेंटर का जो नंबर है वो आपको उस वीडियो में बताया हूँ। ठीक है, अगर आप ये भी नहीं करना चाहते हैं तो इतना तो आप जानते ही होंगे ना कि आपके जो ज़िला होता है, ज़िला, वहाँ पे कलेक्टर बैठते हैं, तो वहाँ अगर आप 10, 15, 20 लोग इकट्ठा हो जाएं और इकट्ठा होने के बाद आप जन सुनवाई में कलेक्टर महोदय, खाद्य विभाग अधिकारी के पास लेटर भेज दें, लेटर शो कर दें, तो वहाँ से क्या होगा गाइस, कुछ अधिकारी आएंगे और आने के बाद वहाँ पे कार्रवाई हो जाएगा और आपको अच्छे तरीके से राशन और सही दाम पे राशन मिलना शुरू हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए, मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब, बेल आइकन के बटन को जरूर क्लिक करें, जिससे आने वाले समय में नेक्स्ट वीडियो बनाऊं उसका सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। ओके, जय हिंद, जय भारत।